कर दो यह देखो यह जो सूट है यह एक संतो बीच बीच में काट के इसको इसका गला त्यार किया जाएगा और बाकी ये सूट है इसको निशानी लगा के नाप के इसको त्यार किया जाएगा और ये सूट जो है ये ये भी ऐसे ही त्यार हो जाएगा तो ये देखो एक ये ब्लैक कलर का है इसके उपर भी डिजाइन बना हुआ है तो ये देखो इसको भी काट रहे हैं कुछ काट दिया कुछ काटना है अभी तो ये ये भी ऐसे दीरे दीरे ये सूट त्यार हो जाएगा तो आलग आलग रिजैनों के उपर ये सूट त्यार किये जाते हैं ये सूट त्यार करने के लिए बहुत मेंत करनी पड़ती है इसके नाप करने जो किसी का नाप होता है उसके नाप के हिसाब से सूट को काटा जाता है उसके बाद ये सलवार होगी, सलवार त्यार की जाती है सूट त्यार किया जाता है इसमें बहुत सारे डिजाइन होते हैं अलग-अलग तरह के जो हैं वो सूट काटे जाते हैं जैसे पत्याला सलवार होगी, पत्याला सूट हो गया पजामी सूट हो गया तो एक जो जिसको फराक बोल देते हैं फराक जैसा सूट वो भी बनाया जाता है तो ये जो है अलग-अलग डिजाइन के सूट यहां त्यार किये जाते हैं देखो अब ये सूट को सेटिंग करके इसको काट देंगे फिर बाद में निशानी लगा के इसको काट देंगे और अगर किसी ने कोई सूट सिलवाना हो तो आप सिलवा सकते हैं उसका जो खर्चा है वो उसके सूट के इसाब से ही उसका खर्चा जो तेय किया जाता है और कहीं से भी आप यहां भी सूट में हैं माचल में दिल्ली में अंबाला में यहां भी कहीं भी बैठे हो तो आप वहां से सूट कार्डर भेज सकते हैं और उसके जो है वो उसके साथ नाप भेजना पड़ेगा आपका नाप इतना है लंभाई चोड़ाई जो भी है वो उसके भेजने पड़ेगी अगर निज्जीदीक रहते हों तो फिर खुद ही आना पड़ता है तो खुद आके वहां अपने नाप जो है वो देंlier सकते और अगर दूर हैं तो दूर से आप जो नाप है वो उसके लिख के जहां बोलकर लिख लेक कर भेज्कते हैं तो फिर उसकेकी साब से वह सूट जैसा भी बोलो के वैसा त्यार किया जाएगा सूट अगर उसका सेंपल भेज सकते हैं तो उसका सेंपल भी भेज सकते हैं वो सेंपल देखके भी सूट जो है वैसे ही त्यार कर दिया जाएगा जैसे पहले बना होता है सूट किसी का उसके इसाब से भी त्यार कर देते हैं तो इसके लिए अगर आपने किसी भी तरह के कोई सूट से लिवाना है तो हमारे साथ संपर्क कीजिए हमारा नंबर है और आप देखो सामने सलाई मशीन पड़ी है वो सलाई मशीन के उपर बैठके आप ये जो है ये उसकी सलाई करते है थैंक यू